जय हिंद साथियों, आगरा एआरओ की ओर से मथुरा के ईगल ग्राउंड में सेना भर्ती कराई जानी थी, लेकिन पहले होली पर्व और फिर इसके बाद से लगातार कोरोना के चलते इस सेना भर्ती को पोस्टपोन्ड करते हुए आगे बढ़ाया जा रहा है। और अब इस सेना भर्ती को लेकर काफी समय से युवाओं को कोई अपडेट भी नहीं मिल पा रही है, जिससे युवाओं की यह परेशानी और बढ़ती जा रही है। साथियों, उम्मीद यही लगाई जा रही थी कि दिसंबर महीने के लास्ट तक मथुरा सेना भर्ती को लेकर कोई अपडेट जरूर मिल जाएगी, जिससे युवाओं को कुछ राहत मिल पाए। लेकिन अब उस राहत से पहले ही लखनऊ जेडआरओ द्वारा कानपुर में फिर से सेना भर्ती होना बताया जा रहा है और इस सूचना ने युवाओं की समस्या अब और अधिक बढ़ा दी है। दरअसल साथियों, हुआ यूँ कि कानपुर सेना भर्ती को लेकर एक नोटिफिकेशन वायरल हुआ है, जिसमें यह बताया जा रहा है कि यूपी के औरैया, बांदा, बाराबंकी, चित्रकूट, फतेहपुर, गोंडा, हमीरपुर, कन्नौज, कानपुर देहात, कानपुर नगर, लखनऊ, महोबा और उन्नाव जिले के युवाओं के लिए 4 मार्च 2021 से 21 मार्च 2021 तक कानपुर में सेना भर्ती होना बताया जा रहा है। यह नोटिफिकेशन वायरल होने के बाद से युवाओं के सामने अब दो तरह की समस्या खड़ी हो गई है। एक तो ये कि जिन जिलों के युवा कानपुर सेना भर्ती में शामिल होते हैं उन्हें यह पता नहीं चल पा रहा है कि क्या वास्तव में कानपुर में 4 से 21 जनवरी 2021 तक सेना भर्ती होगी भी या फिर यह सिर्फ और सिर्फ अफवाह ही है। वहीं दूसरी ओर मथुरा सेना भर्ती का इंतजार कर रहे युवा भी इस बात से काफी परेशान है कि उनकी भर्ती तो 2 साल से अधिक समय से नहीं हो पाई है और इधर कानपुर की सेना भर्ती को लेकर फिर से नोटिफिकेशन जारी हो गया है, यानी कानपुर में फिर से सेना भर्ती रैली होने जा रही है। अब साथियों, सवाल यह है कि क्या वाकई में कानपुर में 4 से 21 जनवरी 2021 तक सेना भर्ती होगी भी या फिर यह सिर्फ अफवाह ही है। साथियों, जो नोटिफिकेशन आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह नोटिफिकेशन कई दिनों से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इसमें बताया गया है कि कानपुर सेना भर्ती 4 से 21 मार्च 2021 तक होगी। इसके लिए 17 दिसंबर यानी गुरुवार से ऑनलाइन आवेदन शुरू होंगे और आवेदन की जो अंतिम तिथि है वह 30 जनवरी निर्धारित की गई है। साथियों, बड़ी बात यह भी है कि यह नोटिफिकेशन सेना भर्ती अधिकारी कर्नल आशुतोष मेहता सर के नाम से वायरल किया गया है, जिससे कि यह पता न चल सके कि यह नोटिफिकेशन सही है या फर्जी है। जब काफी संख्या में युवाओं ने हमें यह नोटिफिकेशन व्हाट्सएप और जीमेल पर भेजा तो हमने इसकी सच्चाई जानने के लिए कर्नल आशुतोष मेहता सर को इस नोटिफिकेशन के बारे में जानकारी दी, जिस पर कर्नल मेहता सर ने यह साफ-साफ कहा है कि जो वायरल नोटिफिकेशन हमने उन्हें भेजा है वह पूरी तरह से गलत है।
कानपुर में सेना भर्ती रैली को लेकर अभी तक आधिकारिक तौर पर इसके बारे में कोई भी सूचना सेना की ओर से जारी नहीं की गई है। तो साथियों, इससे साफ पता चलता है कि ऐसे ही किसी ने युवाओं की परेशानी बढ़ाने के लिए इसे एडिट करके वायरल किया है। यानी कानपुर सेना भर्ती को लेकर अभी तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। यह नोटिफिकेशन पूरी तरह से गलत है। साथियों, जैसे ही हमें मथुरा और कानपुर सेना भर्ती रैली को लेकर इसके बारे में अधिक जानकारी मिलेगी तो हम आपको उससे जरूर अवगत कराएंगे। लेकिन उससे पहले हम युवाओं से इतना कहना चाहेंगे कि सोशल मीडिया पर वायरल किसी भी खबर पर यकीन करने से पहले उसकी प्रामाणिकता जांच लें। यानी जो खबर आप देख या पढ़ रहे हैं, क्या वह खबर सही है, इसके लिए आप संबंधित विभाग की वेबसाइट पर जाकर चेक करें या फिर किसी आधिकारिक न्यूज़पेपर में जाकर भी आप इसकी प्रामाणिकता जांच सकते हैं। इसके अलावा आप ऐसी वायरल खबरें हमें भी भेज सकते हैं, हम इनकी पड़ताल करके आपको इनकी हकीकत से रूबरू कराएंगे। तो चलिए साथियों, फिर मुलाकात करते हैं आपसे सेना भर्ती से जुड़ी किसी नई अपडेट के साथ। तब तक सावधान रहें, दलालों से दूर रहें, अपना और अपनों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।